Hey guys, welcome back to the channel. मेरा नाम आकाश और आप देख रहे हैं Technical Family. आज की वीडियो में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कि कैसे आप यहाँ पे अपने YouTube videos को सही तरीके से कैसे अपलोड कर सकते हैं। जी हाँ, यहाँ पे बहुत सारे लोग अपने वीडियोस को YouTube पर अपलोड करते हैं, पर मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ इसमें से काफ़ी लोग जो है नहीं जानते कि कैसे अपलोड करना चाहिए YouTube का वीडियो, वो भी एकदम सही तरीके से राइट वे में कैसे आप अपने वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। बहुत लोग यहाँ पे मिस्टेक करते हैं अपने वीडियो को अपलोड करते समय में। तो मैं आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप यहाँ पे अपने वीडियो को सही तरीके से यूट्यूब पर अपलोड कर सकते हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल Technical Family को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ में बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना, इसी तरह आपको न्यू वीडियोस देखने को मिलती रहेगी। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। यहाँ पर आप में से भी काफ़ी लोग वीडियोस बनाते होंगे और आप अपलोड भी करते हैं यूट्यूब पर। पर आप यहाँ पे यूट्यूब पर अपलोड कैसे करते हैं? आप सिंपल से अपने यूट्यूब एप्लीकेशन की मदद से अपने वीडियो को अपलोड कर देते हैं। पर मैं आपको यहाँ पे बता दूं, अगर आप अपना वीडियो यूट्यूब एप्लीकेशन से अपलोड करते हैं तो यहाँ पे आपकी वीडियो की क्वालिटी रिड्यूस होने के भी काफ़ी चांसेस रहते हैं कि आप अपने वीडियो को जो यूट्यूब एप्लीकेशन से अपलोड करते हो तो आपके यहाँ पे वीडियो क्वालिटी भी रिड्यूस हो जाती है और काफ़ी कम फीचर्स देखने को मिलते हैं आपको यूट्यूब एप्लीकेशन पर, जैसे कि आपको यहाँ पर टाइटल, डिस्क्रिप्शन, आपकी विजिबिलिटी क्या है वीडियो की, आप क्या रखना चाहते हो, ये वीडियो आप किसके लिए बना रहे हो, किड्स के लिए बना रहे हो या फिर किड्स के लिए नहीं बना रहे हो, इतने ही ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। और साथ में आपको यहाँ पे कोई थंबनेल लगाने का ऑप्शन नहीं मिलता, कोई टैग्स लगाने का ऑप्शन नहीं मिलता, एंड स्क्रीन लगाने का ऑप्शन नहीं मिलता और साथ में आपको आई बटन भी लगाने का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता। तो ये यहाँ पे काफ़ी लोग वीडियो अपलोड कर देते हैं, फिर आप यहाँ पे बहुत सारी चीज़ मिस कर देते हैं, बहुत सारी चीज़ अपने वीडियो पर नहीं लगा पाते। पर आप यहाँ पे YouTube studio की मदद से टैग तो लगा सकते हैं, थंबनेल भी लगा सकते हैं, पर बाकी सारी चीज़ें आप यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते अपने वीडियो में। तो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कैसे आप यहाँ पे अपने सही तरीके से वीडियो अपलोड कर सकते हो। यहाँ पर आपको सभी के सभी फीचर एक ही बार में देखने को मिल जाएंगे और आप अपने वीडियो को एकदम सही तरीके से अपलोड कर पाएंगे, वो भी यूट्यूब पर। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है या फिर आप क्रोम ब्राउज़र भी ओपन कर सकते हैं। हम यहाँ पे अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करते हैं। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको सिंपल से अपना डेस्कटॉप साइट अनेबल कर लेना है। डेस्कटॉप साइट अनेबल करने के बाद आपको वहाँ पे सर्च करना है studio dot YouTube dot com. ये आपको सर्च कर लेने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका यहाँ पे यूट्यूब का स्टूडियो ओपन हो जाएगा डेस्कटॉप साइट पर। जिसके पास यहाँ पे पीसी है, लैपटॉप है, वो अपने पीसी लैपटॉप से भी इसे यूज़ कर सकते हैं, ऐसे ही अपलोड कर सकते हैं। और जिसके पास यहाँ पे पीसी लैपटॉप नहीं है वो अपने फ़ोन की मदद से डेस्कटॉप साइट ओपन करके वहाँ से भी सेम अपलोड कर सकते हैं। सिंपल से आपको ऐसा ओपन कर लेना है। आपको वहाँ पे टॉप पे क्रिएट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। क्रिएट वाले ऑप्शन पर जाने के बाद आपको अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर आपको अपनी वीडियो जो भी है वो सिलेक्ट कर लेना है। वीडियो सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे कि फर्स्ट प्रोसेस में आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, आप अपने टाइटल यूज लगा सकते हैं अपने वीडियो की, डिस्क्रिप्शन लगा सकते हैं अपने वीडियो की, वीडियो डिस्क्रिप्शन लगाने के बाद आप उसे कोई भी अपने प्लेलिस्ट में भी ऐड कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे थंबनेल का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहीं पर आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। फिर आप यहाँ पे नीचे नीचे देखोगे तो आप शो मोर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, उस पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। आप अपने टाइटल की लैंग्वेज सिलेक्ट कर सकते हैं, अपने वीडियो की लैंग्वेज सिलेक्ट कर सकते हैं और साथ में आपको यहाँ पे टैग लगाने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर एक ही जगह पर आपको काफ़ी ज़्यादा फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। फिर उसके बाद आप यहाँ पे ये वीडियो किसके लिए बना रहे हो, किड्स के लिए बना रहे हो या फिर किड्स के लिए नहीं बना रहे हो, वो सिलेक्ट कर सकते हो। वो ये सब सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। आपको नेक्स्ट करने के बाद सेकंड प्रोसेस जो यहाँ पर आता है वो आता है एंड स्क्रीन का और आई कार्ड बटन का। आप यहाँ पे अपने वीडियो का एंड स्क्रीन भी लगा सकते हैं यहीं से और आई कार्ड भी अपने वीडियो पर यूज़ कर सकते हैं। और जिनका यहाँ पे चैनल मोनेटाइजेशन हो गया है उसका थर्ड नंबर या फिर सेकंड नंबर पर वहाँ पे मोनेटाइजेशन अनेबल करने का भी ऑप्शन आ जाएगा कि आप अपने वीडियो का यहाँ पे मोनेटाइजेशन अनेबल कर सकते हो और एड्स जो अपने वीडियो पर रन करना चाहते हो वो रन करा सकते हो। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है चेकिंग का। आप यहाँ पे वीडियो आपका चेक होगा कि आपका यहाँ पे कोई भी आप कॉपीराइट कंटेंट यूज़ कर रहे हो या फिर कोई भी कॉपीराइट कंटेंट यूज़ नहीं कर रहे हो, तो वो चेकिंग प्रोसेस चलती रहेगा। तो आपको उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद लास्ट ऑप्शन आपको देखने को मिलता है विजिबिलिटी का। विजिबिलिटी में आप अपना अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको अपना वीडियो प्राइवेट रखना है, अनलिस्टेड रखना है, पब्लिक कर देना है या फिर आप शेड्यूल करके उसे पब्लिक करना चाहते हो। तो ये सारे ऑप्शन आपको एक ही जगह देखने को मिल जाते हैं, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप अपने वीडियो का एकदम सही तरीके से यहाँ से अपलोड कर सकते हो, वो भी क्रोम के डेस्कटॉप साइट से। अब आपको यहाँ पे देख के समझ में आ गया होगा कि अगर आप यहाँ पे YouTube एप्लीकेशन से अपने वीडियो का अपलोड करते हो तो कितने कम आपको यहाँ पे फीचर्स देखने को मिलते हैं और आपको फीचर्स के बारे में पता भी नहीं चलेंगे कि आप अपने वीडियो पर क्या क्या ऐड कर सकते हो। तो सिंपल से जो जो मैंने आपको बताया क्रोम के डेस्कटॉप साइट पर जाकर, वैसे आपको सेम फॉलो करना है अपने फ़ोन या आप जो भी पीसी लैपटॉप यूज़ करते हैं अपने वीडियो को अपलोड करने के लिए। वीडियो अपलोड करते समय आपको सिंपल से अपने डेस्कटॉप साइट पर ही जाकर अपलोड करना है। वहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, एक ही जगह पर आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप सिंपल से वहां पर जाके अपलोड कर सकते हो। तो आई होप आपको वीडियो देख के समझ में भी आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो वीडियो का एक बार लाइक कर देना और चैनल पर नहीं हो अभी तक आपने हमारे चैनल Technical Family को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ में बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना, इसी तरह आपको न्यू न्यू वीडियोस देखने को सबसे पहले मिलती रहेगी। तो बस फ्रेंड वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलते हैं Next Video में।